इन दोनों टीम्स की गाड़ियां तेजी से आगे बढ़ रही हैं। अब देखना होगा कौन कितना आगे तक जाएगा। Hello, welcome back to our channel और आज हम फैंटेसी टीम एनालिसिस करने वाले हैं मैच नंबर 31 लखनऊ वर्सेस बैंगलोर का, जो कि शाम साढ़े सात बजे से doctor D Y Patil stadium Navi Mumbai में खेला जाएगा। इसमें हम प्लेयर्स के fantasy points, head to head comparisons और ग्रैंड लीग में कैप्टन एंड वाइस कैप्टन के ऑप्शंस पर एनालिसिस करेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। पिच रिपोर्ट। पिच कंडीशंस लगभग सेम रहती है और ड्यू फैक्टर भी नेग्लिजिबल है। यहाँ बॉलर्स को भी ज्यादा फायदा मिल जाता है बैटर्स के साथ साथ। एक्सपेक्टेड फर्स्ट इनिंग्स स्कोर 170 से 180 के बीच है। अब आता है सबसे ज्यादा फैंटेसी पॉइंट्स खींचने वाले सुरमा। इस टूर्नामेंट में जितने भी मैचेस खेले हैं दोनों टीम्स ने, उसके हिसाब से हम इसे देखेंगे। सबसे पहले लखनऊ। लखनऊ ने अब तक छह मैचेस खेल लिए हैं और चार जीते भी हैं, सो उसके आधार पर हम देखेंगे। केएल राहुल सबसे टॉप पे हैं, 357 पॉइंट्स सिक्स मैचेस वही। De Kock 345 points, Avesh Khan 336 points, Hooda 299 points और फिर होल्डर 204 पॉइंट्स। फिर बात करते हैं बैंगलोर की। बैंगलोर ने भी अब तक छह मैचेस खेल लिए हैं और चार जीते भी हैं उन्होंने भी, सो इसके आधार पर हम इसे देखेंगे। सबसे टॉप पर है वनिंदु हसरंगा 371 पॉइंट्स, वही छह मैचेस में। फिर आते हैं कार्तिक 349 points, Shahbaz Ahmed 246 points, du Plessis 232 points, Harshal Patel 231 points. फिर आता है टॉप रैंक्ड फैंटेसी टीम्स में दिग्गज खिलाड़ी। लखनऊ के लिए जब हम बात करते हैं तो डिकॉक फोर टाइम्स, आवेश खान भी फोर टाइम्स, फिर राहुल थ्री टाइम्स, हुड्डा थ्री टाइम्स और बदौनी थ्री टाइम्स आ चुके हैं। वहीं बेंगलोर के लिए बात करते हैं तो हसरंगा चार बार, दिनेश कार्तिक वही चार बार, शाहबाज अहमद चार बार, कोहली चार बार और मैक्सवेल तीन बार फीचर हो चुके हैं। अब आता है दो धुरंधर्स की भिड़ंत। इस सीरीज के हिसाब से हम इसे देखेंगे। विकेट कीपर सबसे पहले देखते हैं, दिनेश कार्तिक आपके पास हैं और डिकॉक अगर हैं तो उनका एक कंपैरिजन हम जो है वो देख सकते हैं। Dinesh Karthik total fantasy points दे रहे हैं 349 और डिकॉक दे रहे हैं 345। वहीं average fantasy points Dinesh Karthik देते हैं 58.1 तो डिकॉक दे रहे हैं 57.5। दोनों ही दिग्गज खिलाड़ी हैं, अच्छी फॉर्म में भी हैं, बढ़िया खेल रहे हैं। क्रेडिट पॉइंट्स का इशू देखो होता ही है अक्सर, तो उस हिसाब से आप दिनेश कार्तिक को ले सकते हैं क्योंकि वो डिकॉक से कम क्रेडिट पॉइंट्स पर मिल जाएंगे। जबकि आप परफॉर्मेंस को लेकर जिस हिसाब से मैंने बताया तो ऑलमोस्ट कंपैरिजन एक जैसा है, दोनों सेम लेवल पे हैं। फिर आते हैं बैटर्स पे, डुप्लेसी या फिर दीपक हुड्डा। अब देखो बहुत बड़ा कंपैरिजन है, बट फॉर्म को लेकर हम यहाँ पर कंपैरिजन कर सकते हैं। एक तरफ डुप्लेसी है, बहुत बड़ा खिलाड़ी है, दीपक हुड्डा इतने जाने माने नहीं है, अभी अभी कहते हैं ना कि आ, क्रिकेट में उनका नाम आया है, लेकिन ये कंपैरिजन इसलिए क्योंकि फॉर्म को लेकर यहाँ पर मैं चीज़ें देख रहा हूँ। तो डुप्लेसी टोटल फैंटेसी पॉइंट्स दे रहे हैं 232, वहीं हुड्डा दे रहे हैं 299।
Average fantasy points du Plessis दे रहे हैं 38.6, तो हुड्डा दे रहे हैं 49.8। डुप्लेसी शुरुआत उन्होंने अच्छी की थी IPL की, लेकिन इसके बाद बहुत बड़े स्कोर्स नहीं बना पाए, तो ये एक बहुत बड़ा कंसर्न रहा है बेंगलोर के लिए। टॉप ऑर्डर उनका फेल हो रहा है, तो आप देख सकते हैं कि दीपक हुड्डा यहाँ पर आगे हैं, सो आप उन्हें पिक कर सकते हैं। फिर आता है ऑलराउंडर्स, कृणाल पांड्या या शहबाज अहमद, दोनों ही स्पिनर्स हैं, लेफ्ट हैंडर्स हैं, तो एक कंपैरिजन देख सकते हैं। Krunal Pandya total fantasy points 190, Ahmed देते हैं 246। एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स पांड्या के हैं 31.6, तो अहमद के हैं 41। तो क्लियरली यहाँ पर शहबाज अहमद बेटर पिक होंगे और वो आपको कम क्रेडिट पॉइंट्स पर भी अवेलेबल हो जाएंगे। फिर आते हैं बॉलर्स पे। चमीरा है आपके पास और एक है हेजलवुड, दोनों ही पेसर्स हैं। चमीरा ने अब तक 4 मैचेस खेले हैं, वहीं हेजलवुड ने केवल 2 मैचेस खेले हैं। तो एक कंपैरिजन हम देखते हैं। चमीरा ने टोटल फैंटेसी पॉइंट्स अब तक दिए हैं 123, तो हेजलवुड दे रहे हैं 129। वहीं एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स की बात करें तो चमीरा 30.7, हेजलवुड 64.5 दे रहे हैं। क्लियरली आप यहाँ पर जॉश हेजलवुड को ले सकते हैं, पिक कर सकते हैं। आप ये भी चेक कर सकते हैं कि एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स में हेजलवुड बहुत आगे हैं। अब आता है टॉस के बॉस कौन से खिलाड़ी होंगे। वैसे खिलाड़ियों के साथ साथ आप भी बॉस बन सकते हो, वो कैसे? आई गेमियो ऐप एक्सक्लूसिवली ये ऑफर लाया है India Fantasy यूजर्स के लिए। जी हाँ, India Fantasy यूजर्स के लिए। यूज करो deposit code I N D F A N twenty, INDFAN twenty और पाओ twenty percent real cash. Download iGamio from the description right now. अब वापस आते हैं टॉस के बॉस कौन से खिलाड़ी होंगे। इसमें दो कंडीशन है। पहली कंडीशन हम ले रहे हैं इफ लखनऊ बैट्स फर्स्ट, तो प्लेयर्स जो अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। लखनऊ के लिए बात करते हैं तो राहुल, आवेश खान, होल्डर, हुडा और डीकॉक हो सकते हैं। फिर आते हैं बेंगलोर पे, सेकंड बैटिंग है तो उस हिसाब से हसरंगा, पटेल, दिनेश कार्तिक, शाहबाज अहमद और अनुज रावत हो सकते हैं। दूसरी कंडीशन पे आते हैं इफ बैंगलोर बैट्स फर्स्ट, तो बैंगलोर के लिए दिनेश कार्तिक, हेजलवुड, मैक्सवेल, सिराज और अहमद हो सकते हैं। वहीं लखनऊ अब सेकंड बैटिंग है तो डीकॉक, बिश्नोई, आवेश खान, कृष्णप्पा गौतम और एविन लुइस हो सकते हैं। ग्रैंड लीग के लिए अब हम यहाँ पर दो कैटेगरीज ले रहे हैं। एक में होंगे मैच के सेफ पिक्स, जिन पर हमको लगता है कि ये तो पॉइंट्स अर्न करेंगे, और दूसरे में होंगे रिस्की पिक्स, जो कहीं चल भी जाएं अगर दिन अच्छा हो तो। तो सेफ पिक्स में आपके के एल राहुल हो सकते हैं, दिनेश कार्तिक, आवेश खान और वनिंदु हसरंगा, सभी टॉप फॉर्म में हैं। के एल राहुल बहुत बढ़िया पिछली बार बैटिंग की थी, शतक भी बनाया था। Dinesh Karthik one of the finest finishers बनते जा रहे हैं धीरे धीरे, और उनका टारगेट उन्होंने भी सेट कर लिया है, वो है वर्ल्ड कप। वो चाहते हैं कि वो वर्ल्ड कप खेलें, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। आवेश खान और हसरंगा अपनी अपनी टीम के लिए टॉप विकेट टेकर्स बन चुके हैं। तो वहीं रिस्की पिक्स में मैं बात करूं तो दुष्मंता चमीरा, जैसा कि मैंने ऊपर कंपैरिजन में भी बताया कि जॉश हेजलवुड केवल दो मैचेस खेले हैं, लेकिन उन, लेकिन उन्होंने जो फैंटेसी पॉइंट्स दिए हैं वो चमीरा से भी ज़्यादा है, और चमीरा ने चार मैचेस खेले। तो एक जो थोड़ा सा कमज़ोर कड़ी लगती है लखनऊ सुपर जायंट्स की, वो चमीरा लग रही है मुझे। डुप्लेसी, जैसा कि मैंने ऊपर भी बताया था कि रन को लेकर काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं बेंगलोर को, शुरुआत का जो टॉप ऑर्डर है। तो देखिए अग, अगला नाम जो है मैंने अनुज रावत का भी लिखा है, क्योंकि जो शुरुआत का जो टॉप ऑर्डर है वो फेल होता हुआ दिखाई दे रहा है बेंगलोर के लिए। बहुत बड़े बड़े रन्स नहीं आ रहे हैं, जल्दी विकेट गिर जा रहे हैं। और एक मनीष पांडे आपके हो सकते हैं, क्योंकि पिछली बार बैटिंग की थी मुंबई के खिलाफ, अच्छी बैटिंग की थी, बट स्टिल अभी भी रिस्की ऑप्शन है अगर उनको आप पिक करते हैं तो। नेक्स्ट आता है grand league captain and vice captain options. सबसे पहले बात करते हैं कैप्टन ऑप्शंस की। मुझे लगता है कि के एल राहुल आपके एक अच्छे ऑप्शन है और आवेश खान अच्छे ऑप्शन है। के एल राहुल बहुत अच्छी रिदम में है, बहुत अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, अभी अभी शतक भी मारा है, तो आप उनको ले सकते हैं। Avesh Khan top wicket taker हैं लखनऊ के लिए, तो आप उनको पिक कर सकते हैं डेफिनेटली। पिच है वो पेसर्स को बहुत अच्छा मदद दे रही है, तो आवेश खान काफ़ी अच्छे आपके परफॉर्मर हो सकते हैं इस पिच पे। दूसरा वाइस कैप्टन ऑप्शंस में हम देखें तो मैक्सवेल भी है और होल्डर है, आपके पास ये ऑप्शंस हो सकते हैं। मैक्सवेल इसलिए क्योंकि अभी अभी उन्होंने अर्धशतक भी बनाया था, धीरे धीरे वो इनिंग्स, वो कहते हैं ना कि पेसअप करना, वो धीरे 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 उन्होंने स्टार्ट कर लिया है IPL में। अब दो चार मैचेस खेल लिए हैं तो अब वो उस रिदम में दिखाई दे रहे हैं। जेसन होल्डर अगेन बहुत ज़्यादा रन्स तो बैटिंग से नहीं आए हैं, लेकिन बॉलिंग उनकी काफ़ी अच्छी रही है, तो मुझे लगता है कि कहते हैं ना कि मिडल ऑर्डर में या फिर लोअर ऑर्डर में जो बैटिंग है कहीं ना कहीं वो अब आ सकती है, तो एक अच्छा ऑप्शन ये भी हो सकता है। तो ये थी आज के मैच की फैंटेसी टीम की डीप एनालिसिस। मिलते हैं कल एक और एनालिसिस के साथ, मैच नंबर 32 दिल्ली वर्सेस पंजाब में। आपको ये वीडियो कैसी लगी, लाइक कमेंट करें और शेयर जरूर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Keep watching India fantasy.